दोस्तों, हमारे इस YouTube channel पर तमाम वीडियो में कुछ लोग कमेंट करते रहते हैं कि मेरे लिए कौन सी jeevan bima पॉलिसी सबसे बेहतर होगी, मुझको Term Insurance Policy लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, मुझे इंडोमेंट पॉलिसी लेना चाहिए, तरह तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हालांकि यह जो वीडियो सीरीज चल रही है यह Term Insurance Policy के लिए चल रही है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Term Insurance Policy किन-किन लोगों के लिए अच्छी होती है और क्यों होती है। तो अगर आप jeevan bima पॉलिसी खरीदने के लिए विचार कर रहे हैं और आप Term Insurance Policy के विषय में जानने के इच्छुक हैं तो फिर यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। तो चलिए आपके विशेष समय को नष्ट न करते हुए हम इस महत्वपूर्ण जानकारी को आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए, Term Insurance Policy का जो मूल उद्देश्य है वह यह है कि छोटी प्रीमियम देकर बड़ा रिस्क कवर का लाभ लिया जा सकता है। बड़ा रिस्क कवर का मतलब क्या है कि आपको, अगर आप ये Term Insurance Policy लेते हैं तो इसमें आपको बहुत ही मामूली प्रीमियम जमा करना होता है। तो ऐसी कंडीशन में आपके नॉमिनी को एक बड़ी बीमा राशि का भुगतान बीमा कंपनी द्वारा कर दिया जाता है। तो अब यह सवाल उठता है कि क्या मुझे Term Insurance Policy लेना चाहिए या फिर Traditional Insurance Policy लेना चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए वीडियो हमने अपने चैनल पर पहले ही डाल दी है, यदि आप चाहें तो आप उस वीडियो को देखकर इस जानकारी को ले सकते हैं। लेकिन हाँ, आज की इस वीडियो की महत्वपूर्ण बात यह है कि किन लोगों के लिए Term Insurance Policy बेहतर हो सकती है और क्यों हो सकती है। तो सबसे पहले मैं यह कहूँगा कि अगर आप माता-पिता हैं और आपके बच्चे छोटे हैं तो आपके लिए Term Insurance Policy लेना बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आपके ऊपर अपने छोटे बच्चों की पूरी जिम्मेदारी है। उनके रोटी कपड़ा मकान की व्यवस्था करना, उनकी प्राथमिक शिक्षा से लेकर प्रोफेशनल शिक्षा को कंप्लीट करना और उनके शादी विवाह का प्रबंध करना, यानी जब तक आपके बच्चे अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो जाते हैं तब तक उनकी सभी ज़रूरतों को सही तरीके से पूरा करने के लिए आपको अर्थ की आवश्यकता होती है। और सोच कर देखिए, अगर आप कमाई करते हैं और आपके बच्चों की जो भी ज़रूरतें हैं वह आपके कमाई पर निर्भर हैं और कल की डेट में आप अपने बच्चों के साथ नहीं होते, आपकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में उन बच्चों के भविष्य का क्या होगा, उनकी रोटी कपड़ा मकान की ज़रूरतों का क्या होगा। अगर आप अपने बच्चों के साथ नहीं होंगे तो उनकी शिक्षा, उनके शादी विवाह का क्या होगा। और ख़ास तौर से उस कंडीशन में जब आपकी इनकम कम है और आपके ऊपर खर्चे ज़्यादा हैं, यानी आप जितना कमाते हैं उससे कहीं ज़्यादा अगर आपके ऊपर खर्च है तो आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या यह हो सकती है भाई, अगर आप कमाई कर रहे हैं और आपके पैसे बच ही नहीं रहे हैं, ऐसी कंडीशन में अगर आप अपने बच्चों के साथ नहीं हुए तो आपके बच्चों का जो भविष्य है पूर्णतः बर्बाद हो सकता है। यदि आपके साथ ऐसा है तो आपको Term Insurance Policy जरूर लेना चाहिए, क्योंकि Term Insurance Policy में प्रीमियम बहुत कम लगती है और एक बड़ा रिस्क कवर का लाभ आपको मिल जाता है। आइए अब हम दूसरे पहलू को देखते हैं। अगर आप किसी भी तरह की कमाई करते हैं, यानी कि ब्रेड विनर हैं, तो आपके लिए भी Term Insurance Policy बहुत बेहतर साबित हो सकती है। लेकिन किन परिवेशों में? देखिए, है क्या कि आपके ऊपर आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन, आपकी अपनी पत्नी, आपके अपने बच्चे, यानी आपके ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा बोझ है। आप सीमित कमाई करते हैं, लेकिन आपकी लाइबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है। माता-पिता की सभी आर्थिक ज़रूरतें आप पूरी करते हैं, आपके भाई बहन भी अपनी ज़रूरतों को, मतलब अपनी आर्थिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आपके ऊपर निर्भर हैं, और जाहिर सी बात है आपकी पत्नी और आपके बच्चे भी आपके ऊपर ही निर्भर होंगे, यानी लाइबिलिटीज़ आपके ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा है। इसका अर्थ यह है कि प्रीमियम बचाने की क्षमता आपकी न के बराबर होगी। ऐसी कंडीशन में आपको ज़रूरत होगी कि आपको एक बड़ा रिस्क कवर का लाभ मिलता रहे। अब यदि आप ट्रेडिशनल पॉलिसी में जाते हैं तो वहाँ पर आपको ज़्यादा प्रीमियम पे करनी होती है, लेकिन रिस्क कवर का लाभ कम मिलता है। दूसरा चीज़ यह, ज़्यादा प्रीमियम देने के बावजूद भी यह संभावना बनी रहती है कि पॉलिसी टूट जाएगी। ऐसी कंडीशन में अगर आप Term Insurance Policy लेते हैं तो उतनी ही प्रीमियम में, यानी जो प्रीमियम आप जमा कर सकते हैं, या यूँ कहूँ कि थोड़ी प्रीमियम जमा करके आप बड़े बीमे का लाभ ले सकते हैं, ताकि कल की डेट में अगर आप अपने परिवार के साथ नहीं हुए तो एक बड़ा बीमा धन आपके फैमिली के पास आ जाएगा और आपकी फैमिली कोई भी रोजी रोजगार करके अपने भविष्य के लिए, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए रोजगार के साधन बना पाएगी। आइए अब तीसरे व्यक्तियों को जानते हैं। अगर आप युवा वयस्क हैं तो आपके लिए भी Term Insurance Policy एक बेहतर विकल्प हो सकती है। देखिए, होता क्या है, इसके पीछे दो कारण हैं। सबसे पहला कारण तो यह है कि अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो ज़्यादा उम्र में प्रीमियम ज़्यादा जमा करनी पड़ती है, और अगर आपकी उम्र कम है तो कम उम्र में अपेक्षाकृत प्रीमियम कम आती है। तो अगर आप अपने कमाई के उम्र की शुरुआती दौर में ही बीमा पॉलिसी खरीद लेते हैं तो आपको कम प्रीमियम पे करना पड़ता है, जिसके कारण आपके लिए Term Insurance Policy एक बेहतर विकल्प हो सकता है।
दूसरा कारण क्या होता है कि अगर आप अपनी कमाई शुरू कर रहे हैं, भाई अगर आप वयस्क हैं तो इसका अर्थ यह है कि आपकी उम्र कम है। तो कम उम्र में होता क्या है कि आपकी कमाई आज की डेट में कम होगी, जिसके कारण कि आप अपनी जो प्रीमियम है वह ज़्यादा प्रीमियम पे करने की क्षमता आपकी नहीं होगी। लेकिन आपके माता पिता और दूसरे लोगों की जिम्मेदारियां आपके ऊपर होती हैं, तो ऐसी स्थिति में आपके लिए Term Insurance Policy एक बेहतर विकल्प हो सकता है। इसके बाद इसके बाद आता है ऋण धारकों के लिए। देखिए, आज की डेट में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो विभिन्न कारणों से, विभिन्न मजबूरियों की वजह से तरह तरह के लोन ले लेते हैं। हो सकता है कि आपको मकान बनाना हो, इस कारण से आपने लोन लिया हो। हो सकता है कि घर में किसी की तबीयत खराब हो और उसके इलाज के लिए आपने लोन ले लिया हो, वजह कुछ भी हो। दूसरा चीज यह कि अगर आपने लोन लिया हुआ है और आपके ऊपर आपके फैमिली की लायबिलिटी ज़रूरत से ज़्यादा है, यानी कि यह जो दोनों ही स्थिति है यह आपके बजट को डिस्टर्ब कर रही है, ऐसे कंडीशन में Term Insurance Policy आपके लिए बहुत ही बेहतर विकल्प साबित हो सकता है। वजह एक ही है कि अगर आप Term Insurance Policy लेते हैं तो कम प्रीमियम में बड़ा बीमा धन का रिस्क कवर आपको मिल जाता है। अच्छा, मानकर चलिए आज की डेट में आपने कर्ज लिया हुआ है और आप कर्ज नहीं भर पाते हैं, ईश्वर न करे, अगर कल की डेट में आप किसी हादसे के शिकार हो जाते हैं और आप अपने परिवार, अपने पत्नी बच्चों के साथ नहीं होते हैं, ऐसी कंडीशन में आपने जिस व्यक्ति से या जिस संस्था से या जिस कंपनी से लोन लिया होगा, वह व्यक्ति, संस्था या कंपनी अपना लोन रिकवर करने के लिए आपके फैमिली मेंबर को परेशान करेगी। लेकिन अगर आपने एक Term Insurance ले लिया तो आपको मिनिमम प्रीमियम जमा करना पड़ता है, बहुत ही मिनिमम प्रीमियम जमा करना होता है। तो होगा क्या कि अगर कल की डेट में आप किसी हादसे के शिकार हो जाते हैं तो वह जो बीमा कंपनी है बड़ी धनराशि आपके नॉमिनी को दे देगी और आपके नॉमिनी के पास यह व्यवस्था होगा कि आपकी नामौजूदगी में वह जो लोन की रकम है वह बड़े ही आसानी से भुगतान कर दे। इसके बाद यदि आपकी बचत क्षमता काफ़ी कम है, न के बराबर है, तब भी आपके लिए Term Insurance Policy बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकती है। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति की जो कमाई है वह सीमित कमाई है, लेकिन उसके खर्च, मतलब वह जितना कमाता है लगभग पूरा खर्च कर देता है, उसके पास पैसा नहीं बचता है। इसकी वजह कई हो सकती है। पहली वजह यह हो सकती है कि आपके ऊपर आपकी जितनी कमाई है उसमें आपका, आपके पत्नी और बच्चों का खर्च नहीं चलता है, आपकी कमाई कम है। दूसरा चीज़ यह हो सकता है कि मान लीजिए आप ज़्यादा कमाते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपके ऊपर हो सकता है कि आपके फैमिलीज़ की कोई लाइबिलिटीज़ हो जिसको कि आप वहन कर रहे हों, जैसे आपके पिताजी ने कोई लोन लिया है या ऐसी कुछ भी घटना हो सकती है, आपके ऊपर फैमिली मेंबर्स का जो है बोझ है।
तो होता क्या है कि आप जितना कमाते हैं आपके पूरे पैसे खर्च हो जाते हैं, बचते नहीं हैं। अब दशा क्या होती है, अगर आपके पैसे बच नहीं रहे हैं तो आने वाले समय में अगर आप किसी हादसे के शिकार होते हैं और आप अपने पत्नी और बच्चों के साथ नहीं होते तो यह बहुत बड़ा आर्थिक संकट उनके लिए खड़ा होता है, क्योंकि उनका अगर आप उनके साथ उनके सपोर्ट में नहीं खड़े रहे तो आपके द्वारा कोई बैकअप बजट उनके पास नहीं है और कल की डेट में आप अपने बच्चों के साथ नहीं होंगे तो उनका जीवन जो है वो सड़क पर आ जाएगा। तो आपके लिए भी Term Insurance Policy एक बहुत बेहतर विकल्प हो सकता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने जिस सोच के साथ इस वीडियो को शुरू किया था वह जानकारी आपको मिल गई होगी। तो यदि आपको जानकारी मिल गई है और दूसरा चीज़ वीडियो आपको उपयोगी लगी है तो इस वीडियो के नीचे जो लाइक की बटन है उस पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो के कमेंट सेक्शन में यदि आपके कोई प्रश्न हैं तो आप हमसे निसंकोच पूछ सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आप इसी तरह की जानकारी से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे चैनल ritesh lic advisor को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, आप अपना कीमती समय निकालकर हमारी इस वीडियो को देखते हैं, हमारे चैनल पर जुड़े हुए रहते हैं, तो इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। अब इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आपने अपना कीमती समय दिया है, इसके लिए आपको दिल से धन्यवाद। Thank you very much.